हेलो फ्रेंड्स, तो आज वाली क्लास में हम देखेंगे कि कैसे आप Firebase Console में जाके प्रोजेक्ट को क्रिएट करते हैं और क्रिएट करने के बाद में क्या चेंजेस करने रहते हैं आपको अपने android studio के प्रोजेक्ट के अंदर। तो ये करना इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि एक बार अगर आपने प्रोजेक्ट क्रिएट कर लिया Firebase का, उसके बाद में आपको android studio में भी कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे, कुछ लिंकिंग करनी पड़ेगी, उसके बाद ही आपका जो Firebase का प्रोजेक्ट है जो आपने Firebase Console पे क्रिएट किया है वो कनेक्ट हो पाएगा आपके android प्रोजेक्ट से। और जब रन टाइम में वो चलेगा किसी भी स्मार्टफोन के अंदर, यानी कि android स्मार्ट डिवाइस के अंदर या android रियल टाइम डिवाइस के अंदर, तो वो जो ऐप का बैकएंड है वो हम कंट्रोल कर पाएंगे या मैनेज कर पाएंगे उस Firebase Console के प्रोजेक्ट से जो हमने क्रिएट किया है। तो पहला स्टेप क्या है, प्रोजेक्ट को क्रिएट करना Firebase के कंसोल के ऊपर, देन उसको लिंक करना हमारे android studio के प्रोजेक्ट से। तो चलते हैं सीधा Firebase Console के अंदर, जहां हम एक प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे, देन हम हमारे android studio के अंदर आएंगे, वहां एक प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे और फिर इनको लिंक करेंगे। और ऐसा नहीं है कि आप एक नए प्रोजेक्ट को ही लिंक कर सकते हैं Firebase में। अगर आपका कोई भी पुराना प्रोजेक्ट है, यानी कि आपने प्रोजेक्ट को पहले क्रिएट कर रखा है और अब आप उसको लिंक करना चाहते हैं या अब उसको आप बैकएंड में एज अ Firebase को यूज करना चाहते हैं, तब भी ये चीज़ पॉसिबल है। दैट मीन्स जो हम आज वाले सेक्शन में सीखेंगे वो मैं क्या करूंगा, आपको एकदम स्क्रैच से सिखा रहा हूँ, इसलिए एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट करूंगा और उस प्रोजेक्ट को हम लिंक करेंगे हमारे Firebase के प्रोजेक्ट से। बट आप इसको कोई बने बनाए प्रोजेक्ट से भी लिंक कर सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं सीधा Firebase Console के अंदर। तो यहाँ मैंने अपना ब्राउजर ओपन कर लिया और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जैसे ब्राउजर ओपन करने के बाद में console dot firebase dot google dot com जब मैं एंटर करता हूँ तो ये कुछ इंटरफेस मेरे सामने आता है। प्रीवियस क्लास में भी हमने यहीं छोड़ा था इस सेक्शन को कि मैंने आपको सिर्फ Firebase Console में एंटर करना बताया था कि आपको एक जीमेल की रिक्वायरमेंट होगी, अगर आपके पास जीमेल नहीं है तो आपको क्रिएट करना पड़ेगा, देन आप इसमें लॉगिन कर पाएंगे। या फिर अगर आपके पास जीमेल है और मोस्ट प्रोबेबली आपके पास कोई ना कोई जीमेल होगी तो वो जीमेल यहाँ पे रिक्वायर्ड रहेगी, वो जीमेल आपको लॉगिन करनी है। एंड देन जैसे ही आप जीमेल लॉगिन करने के बाद Firebase Console को ओपन करेंगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ मेरा एक प्रोजेक्ट पहले से क्रिएटेड है, अगर आपको कोई भी प्रोजेक्ट क्रिएटेड नहीं है, आप फर्स्ट टाइम इसको ओपन कर रहे हैं तो आपको कोई भी प्रोजेक्ट यहाँ देखने को नहीं मिलेगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जब भी, भी आप स्टार्ट करें तो यहाँ पे आपका ऑप्शन आ रहा है ऐड प्रोजेक्ट, तो ऐड प्रोजेक्ट पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक प्रोजेक्ट का नेम देना है, ठीक है। कोई जरूरी नहीं है कि जो आप अपनी ऐप का नाम दे रहे हैं वही आप यहाँ पे प्रोजेक्ट नेम दें। हाँ, बेटर चॉइस यही रहेगी कि जो आप अपनी ऐप का नाम दे रहे हैं वही आप यहाँ पे प्रोजेक्ट का नाम भी दे, बट कोई मैंडेटरी नहीं है कि वही चीज़ देनी है आपको, ठीक है। तो आप यहाँ पे दे सकते हैं, यहाँ मैंने एक छोटी सी ऐप का नाम दे दिया जोधपुर डैब, ठीक है। आप कुछ भी दे सकते हैं, जैसे कि आपकी कंपनी का कोई नाम है उसके लिए आपको कुछ बनाना है तो WsCube Tech डेव मैं अपने हिसाब से दे रहा हूँ, डेव फॉर डेवलपर, ठीक है। तो आप कुछ भी नाम दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे किसी सिटी ओरिएंटेड एक ऐप बना रहा हूँ, तो उसके लिए मैंने क्या किया, जोधपुर डेव नाम से अपने प्रोजेक्ट का नेम दे दिया। अब मैं यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। जैसे ही मैं कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ तो कल मैंने डिस्कस किया था, यहाँ पे देखो Google Analytics for your Firebase project.
अगर आपको एनालिटिक्स लगानी है अपने प्रोजेक्ट के अंदर तो आप यहाँ पे इसको एग्री करके कंटिन्यू कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखो enable Google analytics for this project, अगर आप इसको ऑफ करते हैं तब भी प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाएगा, अगर इसको ऑन करते हैं तब भी प्रोजेक्ट क्रिएट होगा, लेकिन पहले ये अनेबल करेगा आपके इस प्रोजेक्ट के लिए गूगल एनालिटिक्स, फिर प्रोजेक्ट को क्रिएट करेगा, ठीक है। तो रिकमेंडेड है यहाँ पे आपको और बेटर अप्रोच है, मतलब इतनी सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी इस पर्टिकुलर गूगल एनालिटिक्स से जो firebase के प्रोजेक्ट में बाय डिफॉल्ट आपको मिलता है। तो यहाँ पे आप गूगल एनालिटिक्स के अंदर देख सकते हैं कितने सेक्शंस आपको मिल जाते हैं। और मेन जो यूज़ है इस पर्टिकुलर एनालिटिक्स का जो आता है आपके क्रैश एनालिटिक्स के अंदर, जहाँ पे आप अपनी ऐप को क्रैश फ्री बना सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना होगा, जैसे आपने ऐप को टेस्ट किया, सब कुछ किया, उसके बाद में आपको लाइव भी कर दिया। कई बार क्या होता है आपके मॉडल के हिसाब से या ओएस के वर्जन में चेंजेस आने के हिसाब से भी ऐप क्रैश होना स्टार्ट हो जाती है। अब डायरेक्टली तो आपको नहीं पता चलेगा, आप जो भी स्मार्टफोन्स यूज़ कर रहे हैं उनमें वो ऐप काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है और कहीं प्रॉब्लम नहीं आ रही, लेकिन कुछ पुराने फ़ोन्स हैं या कुछ ऐसे फ़ोन्स हैं जिनमें कोई नया अपडेट आया है, उस अपडेट आने के बाद में आपकी जो ऐप है उसमें वो प्रॉब्लम आनी क्रिएट हो गई है। तो उस चीज़ को आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, उसके लिए आपको पर्टिकुलर मॉडल चाहिए और उस पर्टिकुलर मॉडल में वो ऐप को चला के आपको देखना पड़ेगा। तो ऐसे तो वर्ल्ड में बहुत सारे मॉडल्स हैं, तो आप उन पर्टिकुलर हर एक मॉडल में तो टेस्ट नहीं कर पाएंगे, तो आपके लिए जो बेस्ट टेस्टर होगा वो यूज़र होगा। अब इस केस में क्या होगा कि आप अपनी ऐप को लाइव कर दिया है, बहुत सारे यूजर्स आपकी ऐप को इंस्टॉल करेंगे, चलाएंगे, और वो जो सारे यूजर्स होंगे वो डिफरेंट डिफरेंट मोबाइल्स को यूज़ करते हैं, यानी कि डिफरेंट मॉडल्स को यूज़ करते हैं और डिफरेंट ओएस पे चलाएंगे बाय डिफॉल्टली, क्योंकि किसी के पास कोई दूसरा ओएस होगा, किसी के पास वो ओएस होगा, किसी के पास कोई दूसरा मॉडल होगा। तो ऐसे आपके पास में एक ऐसा बल्क होगा जिसके पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मॉडल्स हैं और डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ओएस हैं। अब जैसे ही उनके फ़ोन में कहीं पे भी क्रैश होगा तो ऑटोमेटिकली आप जिस भी जीमेल से इस पर्टिकुलर Firebase अकाउंट से कनेक्टेड हैं उस जीमेल के ऊपर आपको एक मेल आ जाएगा और मेल में आ जाएगा कि इस पर्टिकुलर मॉडल के अंदर, इस पर्टिकुलर डिवाइस के अंदर इतने बजे इस पर्टिकुलर लॉग के साथ में एक एरर आई थी और वो क्या एरर थी आप उस लॉग को पढ़ के समझ सकते हैं। तो इस तरीके जो आपके एरर लॉग्स हैं जो डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस के ऊपर जनरेट हो रहे हैं रन टाइम में, जैसे कि यूजर की फोन में आपकी ऐप क्रैश हो रही है, वो सारे के सारे जो लॉग्स हैं वो आपको जीमेल में मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये एक बेनिफिट है जो आपको इस गूगल एनालिटिक्स से, जिसको हम कहते हैं क्रैश एनालिटिक्स में मिल जाएगा आपको, ठीक है। अगर आपको ये एनेबल नहीं करना है तो आप इसको ऑफ भी कर सकते हैं और अगर एनेबल करना है तो आप इसको ऑन कर सकते हैं। एंड then आप इसको कंटिन्यू कर दें। कंटिन्यू करने के बाद में आपको यहाँ पे अकाउंट सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पे डिफॉल्ट अकाउंट को सेलेक्ट कर देना है आपको। यहाँ मल्टीपल बना सकते हो आप, ठीक है। तो यहाँ डिफॉल्ट अकाउंट आपको सेलेक्ट कर लेना है और क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ आप देख सकते हो क्रिएटिंग योर प्रोजेक्ट आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे your new project is ready, continue पे आप क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट करने का जो प्रोसीजर है वो कंप्लीट हो चुका है। मतलब कंसोल के अंदर आपको कोई भी प्रोजेक्ट क्रिएट करना है तो आप इस तरीके से प्रोजेक्ट को क्रिएट कर सकते हैं। अब बात आती है लिंकिंग की। अब आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि ये जो आपने प्रोजेक्ट बनाया है वो किस पर्टिकुलर चीज़ के लिए बनाया है। आप आईफोन डेवलपमेंट कर रहे हो या android डेवलपमेंट कर रहे हो या Web Development कर रहे हो, किसके लिए कर रहे हो? तो आप क्या कर रहे हो, android App Development कर रहे हो। तो उसके लिए यहाँ पे देखो, जैसे ही आपने प्रोजेक्ट किया, ये प्रोजेक्ट का नेम यहाँ पे दिख जाएगा आपको।
मैं जूम करके बताऊँ तो ये देखो यहाँ प्रोजेक्ट का नेम आ जाएगा आपके पास में। लेफ्ट हैंड पैनल में आप ये देख सकते हो इतने सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। एनालिटिक्स आ गया, ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ मिल जाएगी। रिलीज एंड मॉनिटर, जो जो फंक्शंस जो फीचर्स हमने डिस्कस किए थे प्रीवियस वाले सेक्शन के अंदर, वो सारे फीचर्स आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे। जैसे authentication, cloud Firestore, real time database, storage, hosting, functions, तो ये नए नए फीचर्स और इसमें ऐड होते जा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हो डैशबोर्ड, आप यहाँ पे सारी चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हो, मैनेज कर सकते हो अपने प्रोजेक्ट से रिगार्डिंग, ठीक है। और प्रोजेक्ट कौन सा है यहाँ पे, अब जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं आपके पास में वो यहाँ पे ड्रॉप डाउन में दिख जाएंगे। जैसे मेरे दो ही प्रोजेक्ट्स हैं, आपके जितने मल्टीपल प्रोजेक्ट्स हैं उनको आप इन प्रोजेक्ट्स के बीच में यहाँ से स्विच कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आपको सीधा बाहर जाना है तो आप इस firebase पे क्लिक करके यहाँ बाहर इस इंटरफेस पे आ सकते हैं। अगर आपको नया प्रोजेक्ट फिर से क्रिएट करना है और अगर इनमें से कोई भी प्रोजेक्ट के अंदर वापस कंटिन्यू करना है, रिज्यूम करना है, तो आप यहाँ से क्लिक करेंगे तो ये कुछ इंटरफेस ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब हमको सेटअप करना है, देखो get started by adding Firebase to your app, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आप इस चीज़ को इंटीग्रेट नहीं करेंगे अपने प्रोजेक्ट के अंदर, अपने android ऐप के अंदर, तब तक इनके फीचर्स का कोई सेंस नहीं है, ठीक है। तो हमने प्रोजेक्ट भले ही बना दिया लेकिन उसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा हमारे android studio के प्रोजेक्ट से। तो हमको यहाँ पे सेलेक्ट करना है कि हम किसके लिए जा रहे हैं। तो हम android के लिए बना रहे हैं, मतलब ये जो firebase का प्रोजेक्ट मैंने क्रिएट किया है वो किसके लिए क्रिएट किया है, एक android ऐप के लिए। तो android पे क्लिक करना है, यहाँ पे पैकेज नेम डालना है। तो पैकेज नेम के लिए मैं सीधा चलता हूँ android studio के अंदर, जहाँ मैं एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट करता हूँ, उसका जो पैकेज है वो यहाँ ला के पेस्ट कर देता हूँ। तो चलते सीधा android studio के अंदर। तो यहाँ हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है और मैंने इस प्रोजेक्ट का नाम दिया जोधपुर डेव, जो कि मैंने अपने firebase Console के ऊपर जो प्रोजेक्ट बनाया था उसका भी नाम सेम दिया था। तो देखो बेटर अप्रोच है कि अगर आप सेम नेम देते हैं, और अगर आप सेम नेम नहीं दे सकते, कई बार क्या होता है कि आपने प्रोजेक्ट जब क्रिएट किया तब तो सेम दे दिया, लेकिन बाद में ऐसा हुआ कि आपको प्रोजेक्ट का नेम चेंज करना पड़ गया, तो वो नेम चेंज कर सकते हो आप। ऐसा नहीं है कि वहाँ अलग दे दिया और यहाँ अलग दे दिया, नहीं, बस पैकेज नेम का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो अगर पैकेज नेम चेंज होता है तो वहाँ पे भी आपको मेंशन करना पड़ेगा। तो यहाँ जो पैकेज नेम है वो आप कॉपी कर लें और यहाँ पे इस पैकेज नेम को पेस्ट कर दें, ठीक है। देन ऐप का जो भी आपको निकनेम देना है, कोई भी आप निकनेम दे सकते हैं, जो भी नेम देना चाहे वो भी दे सकते हैं, और ये देख सकते हैं आप ऑप्शनल है, ठीक है। तो मैं यहाँ जे डी पी डेव, अब ये भी ऑप्शनल है कि आप अगर देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, नहीं देना चाहते तो आप इसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। और फिर आता है आपका साइनिंग सर्टिफिकेट शावन की, जो मैंने आपको जब मैप इंटीग्रेट किया था तो मैंने आपको बताया था एक शावन की होती है जो बाय डिफॉल्ट आपके प्रोजेक्ट की यूनिक की होती है, हर एक प्रोजेक्ट की यूनिक वैल्यू होती है जो किससे क्रिएट होती है, शावन से क्रिएट होती है। तो वो शावन वैल्यू भी आप यहाँ डाल सकते हैं, ठीक है। और वो डालने के लिए आप क्या कर सकते हैं, मैंने उस समय भी आपको बताया था कि आप कितने तरीके से शावन को क्रिएट कर सकते हैं। कोड लिख के भी आप शावन जनरेट करवा सकते हैं। आप जो गूगल मैप को यूज़ करते हैं तो उसमें बाय डिफॉल्ट एक फाइल ओपन आती है डीबग एपीआई वाली, उसमें भी वो जो आपका शावन है वो बाय डिफॉल्ट वहाँ लिखा हुआ आता है। और तीसरा तरीका होता है यहाँ पे आपको ग्रेडल में जाना है।
ग्रेडल में यहाँ पे इस पर क्लिक करना है, इसमें ऐप में जाना है, टास्क में जाना है, android के अंदर जाना है और यहाँ देखो साइनिंग रिपोर्ट आ रहा है, दिख रहा है आपको, इस पर डबल टैप कर देना है। जैसे ही आप साइनिंग रिपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो ये साइनिंग रिपोर्ट एग्जीक्यूट होगा और इसकी जो शावन की जो वैल्यू है वो लेके आ जाएगा। आप यहाँ देख सकते हैं शावन वैल्यू दिख रहा है आपको, शावन कॉलन, उसके आगे आप वैल्यू देख सकते हैं। तो ये वैल्यू जो है आप एज इट इज़ कॉपी करें और यहाँ लाके पेस्ट कर दें। देखो ये ऑप्शनल है, आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप रखना चाहो नहीं रखना चाहो, बट बेटर रहेगा अगर आपके पास शावन है और आप अगर कोई निकनेम देना चाहते हैं तो वो आप दोनों चीज़ें मेंशन कर दें, ठीक है। देन यहाँ पे आ रहा है रजिस्टर ऐप का ऑप्शन, रजिस्टर ऐप पे क्लिक कर दें। अब जैसे ही आपकी ऐप रजिस्टर हो गई है तो ये आपको कह रहा है कि Google hyphen services dot JSON file आपको डाउनलोड करनी है और उसको आपके प्रोजेक्ट के अंदर पेस्ट करनी है। तब जब आपकी ऐप जो रन होगी किसी भी यूजर के फोन के अंदर तो ये फाइल से ही कनेक्टिविटी बनाई जाएगी। तो इस जेसन फाइल के अंदर जो भी रिक्वायर्ड डेटा चाहिए होता है कनेक्टिविटी के लिए वो सब कुछ इसके अंदर मिल जाएगा, एक पर्टिकुलर firebase अकाउंट और एक android studio प्रोजेक्ट का कनेक्टिविटी के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो फाइल है आपको यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है और ये राइट हैंड साइड में आपको दिखा भी रहा है कि आपको किस जगह पे इस फाइल को प्लेस करना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर्टिकुलर पाथ पे ही आपको इसको फाइल को पेस्ट करना है। तो आप पहले तो इस पर क्लिक करें, तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये जो फाइल है आपकी डाउनलोड हो जाएगी और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस पर्टिकुलर ब्राउजर में डाउनलोड हो चुकी है। तो आप जो भी ब्राउजर यूज़ कर रहे हैं आप उसके डाउनलोड फोल्डर में जाएं और या फिर आपके ब्राउजर के अंदर जो भी आपने डाउनलोड का पाथ सेट कर रखा है कि इस पर्टिकुलर फोल्डर में आप डाउनलोड हो तो उस पर्टिकुलर पाथ पे जाके आपको देखना है तो आपको ये फाइल मिल जाएगी। और यहाँ पे जैसे कि मैं जा रहा हूँ इस पर क्लिक करके शो फोल्डर के अंदर, तो यहाँ मेरे को ये फाइल मिल जाती है। इसको मैं कॉपी करने वाला हूँ और कॉपी करने के बाद में हम क्या करेंगे, android studio के प्रोजेक्ट के अंदर जाना है आपको, जिस प्रोजेक्ट के साथ इसको इंटीग्रेट करना है, ठीक है। अभी हम क्लोज कर देते हैं और जैसे ही आप साइनिंग रिपोर्ट वाला काम हो जाए तो वापस यहाँ पे ड्रॉप डाउन में आना है, ऊपर वाला जहाँ क्लिक करते हो उसके ड्रॉप डाउन में आके यहाँ पे ऐप पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब अब आपको इस प्रोजेक्ट वाले टैब में जाना है या प्रोजेक्ट वाले विंडो के अंदर जाना है और यहाँ पे जो आपको टैब में ऑप्शन दिख रहा है, यानी कि android अभी बाय डिफॉल्ट आ रहा है और android को ही हम यूज़ करते हैं और क्योंकि उसका जो प्रोजेक्ट का फ्लो होता है वो सही रहता है, जिसको एक डेवलपर अच्छे से समझ सकता है। बट इस केस में आपको क्या करना है, प्रोजेक्ट वाले के अंदर जाना है। जैसे आप प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे तो ऐसे कुछ आपको दिखने को मिलेगा। अब आपका जो ऐप का नाम है उस वाले फोल्डर पे क्लिक करना है, उसका एक ड्रॉप डाउन होगा, उसके अंदर ऐप नाम का एक फोल्डर होगा जिसके आगे ग्रीन डॉट आपको दिख रहा है, ये वाला जो चीज़ है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे कंट्रोल वी कर देना है, ठीक है, या फिर राइट क्लिक करके पेस्ट कर देना है, या फिर ड्रैग एंड ड्रॉप भी आप यहाँ कर सकते हैं। और ये जो फाइल का नेम है वो एज इट इज़ रहने दें और इसको रिफ्रैक्टर कर दें। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये फाइल आ चुकी है और जो भी रिक्वायर्ड डेटा है तो आप देख सकते हैं कि जो रन टाइम में firebase को कनेक्ट करने के लिए चाहिएगा, उस बैकएंड से कनेक्टिविटी के लिए चाहिएगा, वो सब कुछ यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। तो ये इनडायरेक्टली आपकी कनेक्टिविटी फाइल है जो आपके प्रोजेक्ट में आपको प्लेस करनी पड़ेगी, तभी आप रन टाइम में अपनी ऐप से अपने जो सर्वर है, जो बैकएंड है, उससे कनेक्ट कर पाएंगे। और हमारा बैकएंड या सर्वर कौन है, firebase. तो हमारा जो प्रोजेक्ट हमने वहाँ क्रिएट किया है firebase के कंसोल में, हम उससे कनेक्ट कर पाएंगे, ठीक है।
देन वापस प्रोजेक्ट के अंदर जाके आप यहाँ पे android कर सकते हैं और ये काम जो है वो हो चुका है। अब वापस चलते हैं हम ब्राउज़र के अंदर। तो यहाँ हमने ये काम कर लिया है, इस पर नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। अब ये आपको कह रहा है कि आपको firebase का जो एसडीके है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट किट, वो कुछ फाइल्स होती है रिक्वायर्ड फाइल जो आपको मेंशन करनी पड़ेगी दोनों बिल्ड डॉट ग्रेडल फाइल्स के अंदर। तो जब भी हम कोई थर्ड पार्टी लाइब्रेरी इंपोर्ट करते हैं तब हमको ग्रेडल फाइल की जरूरत पड़ती है। जैसे भी हम कोई किसी भी चीज़ का एसडीके इंटीग्रेट करेंगे अपने प्रोजेक्ट के अंदर तो हमको इन दोनों फाइल्स की रिक्वायरमेंट रहेगी। तो पहली रिक्वायरमेंट जो ये कह रहा है वो क्या कह रहा है कि जो आपका project level build dot Gradle file है उसके अंदर ये चेंजेस करने हैं। और चेंजेस कौन कौन से है कि एक तो आपको यहाँ पे रिपोजिटरी के अंदर गूगल को ऐड करना है, जहाँ जहाँ भी रेड लाइन दिख रही है ना, मतलब जहाँ पे वो हाइफन में कमेंट में डाल रहा है, ये वाली चीज़ें आपको ऐड करनी पड़ेगी। Then add this line for class path, then Google फिर से आपको इस ऑल प्रोजेक्ट के रिपोजिटरी के अंदर आपको मेंशन करना है। तो चलते हैं सीधा android studio के अंदर और यहाँ पे आपको ग्रेडल स्क्रिप्ट यहाँ मिल जाएगी। तो ग्रेडल स्क्रिप्ट यहाँ मिल गई। अब यहाँ पे देखो दो बिल्ड डॉट ग्रेडल है, आपको अभी वाला कौन सा ओपन करना है, प्रोजेक्ट वाला। यहाँ पे कैसे पता चला, देखो ये प्रोजेक्ट लेवल, ठीक है। तो आपको भी कहाँ जाना है, प्रोजेक्ट लेवल वाले बिल्ड फाइल के अंदर जाना है। और यहाँ पे देखो सबसे पहली चीज़ वो कह रहा है बिल्ड स्क्रिप्ट के अंदर रिपोजिटरी के अंदर आपको ये जो गूगल है वो मेंशन करना है। तो आप यहाँ से कॉपी करें और यहाँ देखो पहले से मेंशनड है, ठीक है। तो अगर मेंशन नहीं है तो आप मेंशन कर देना। देन आता है दूसरी चीज़ डिपेंडेंसीज होगी उसके नीचे, उसके अंदर ये क्लास पाथ ऐड करना है। तो ये ऐड कर देते हैं, मैंने उसको कॉपी कर लिया और यहाँ पे देखो वो क्लास पाथ जो है वो एडेड नहीं है, तो यहाँ मैं ऐड कर देता हूँ, ठीक है। एंड देन तीसरी चीज़ क्या है कि इन ऑल प्रोजेक्ट्स रिपोजिटरी के अंदर भी गूगल होना चाहिए, तो ये भी आप कॉपी कर ले और यहाँ देखिए पहले से है तो कोई ज़रूरत नहीं है। अभी सिंक नाउ पे मत जाना क्योंकि अभी सिर्फ एक ग्रेडल फाइल में हमने चेंजेस किए हैं, अब दूसरी ग्रेडल फाइल में हम चेंजेस करेंगे। तो अब दूसरी ग्रेडल फाइल ओपन कर लेते हैं बिल्ड डॉट ग्रेडल, जो कि हमारी ऐप लेवल की जो बिल्ड ग्रेडल है उसको ओपन कर लिया है। मैंने थोड़ा जूम कर लेता हूँ इसको। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे देखो सेकंड जो चीज़ है, पहली तो ये चीज़ हो गई आपकी प्रोजेक्ट लेवल बिल्ड ग्रेडल, और अब आ जाती है आपकी ऐप लेवल बिल्ड ग्रेडल, ठीक है। अब मैंने उसको ओपन कर लिया। अब उसमें क्या क्या चेंजेस हैं तो यहाँ देख सकते हैं कि सबसे पहले तो आपको ये प्लगइन को ऐड करना है, ठीक है। तो यहाँ कॉपी कर लीजिए और यहाँ देखें, यहाँ पे आपको ये प्लगइन नहीं मिलेगा तो आप इसको ऐड कर लें, ठीक है। उसके बाद में ये कह रहा है कि आपको डिपेंडेंसी में ये ऐड कर देना है, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा ऐड करना है। फॉर एग्जाम्पल ये जो firebase BOM है ये ज़रूरी नहीं कि आप ऐड करें नहीं करें चलेगा, आपको फीचर से डिपेंडेंट डिपेंडेंसी यहाँ लगानी है। फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे को रियल टाइम डेटाबेस यूज़ करना है तो उसके लिए एक अलग डिपेंडेंसी होती है, मेरे को firebase की क्लाउड मैसेजिंग यूज़ करनी है तो उसके लिए एक अलग डिपेंडेंसी होती है। अगर आप मल्टीपल फीचर्स को यूज़ कर रहे हैं तो आप कंबाइंड firebase की डिपेंडेंसी को लगाएंगे, लेकिन अगर आप उनमें से कोई एक सिंगल सेलेक्टेड फीचर को इंप्लीमेंट कर रहे हैं तो आप वही डिपेंडेंसी लगाएंगे, सारी डिपेंडेंसीज लगाने की रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। तो यहाँ मैं केवल और केवल एनालिटिक्स को कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देते हैं।
आगे आने वाली क्लास में जब मैं आपको रियल टाइम डेटाबेस को इंटीग्रेट करना सिखाऊंगा या फिर firebase के क्लाउड मैसेजिंग को हम इंटीग्रेट करना सीखेंगे android प्रोजेक्ट के अंदर, तब मैं उनसे रिगार्डिंग जो डिपेंडेंसीज है वो ही यहाँ पे इस डिपेंडेंसी में ऐड करूंगा, उसके अलावा कोई भी डिपेंडेंसी ऐड नहीं करूंगा। ये सिर्फ और सिर्फ आपको ये बताने के लिए कि हमको सारी डिपेंडेंसी की रिक्वायरमेंट नहीं रहती है। हमको जो firebase में जिस पर्टिकुलर फीचर को हमको यूज़ करना है, हम उसकी रिक्वायर्ड जो डिपेंडेंसी है वो ही यहाँ पे मेंशन करेंगे, ठीक है। अब ये सारा काम होने के बाद में इंटरनेट ऑन होना चाहिए आपके पीसी में या लैपटॉप में, जिसमें भी आप इसको चला रहे हो android studio को, और सिंक नाउ पे आपको टैप कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे कोई भी एरर नहीं है, दैट मीन सब कुछ सही रहा, कोई भी कोई भी डिपेंडेंसी में प्रॉब्लम नहीं थी, तो आपका जो प्रोजेक्ट है वो सक्सेसफुली बिल्ड हो चुका है और यहाँ पे कोई भी एरर शो नहीं हुई है, ठीक है। इसके बाद में आप कोई भी firebase का जो फीचर है वो अपनी ऐप में इंटीग्रेट कर सकते हो। तो ये आपके स्टार्टिंग स्टेप्स होते हैं जब भी आप कोई firebase का प्रोजेक्ट जो है वो कॉन्फ़िगर करते हैं, यानी कोई भी firebase के फीचर को अगर आपको एक्सेस करना है या यूज़ करना है अपने प्रोजेक्ट के अंदर, तो स्टार्टिंग जो फेज रहेगा वो कुछ ऐसा रहेगा कि आपको एक firebase का प्रोजेक्ट क्रिएट करना पड़ेगा कंसोल में जाके, देन उससे रिगार्डिंग आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा कि आपको किसके लिए सेटअप करना है। तो हमने सेटअप किया android के लिए, तो आपको android पे जाना पड़ेगा। उसके बाद में अपने प्रोजेक्ट की जो इन्फॉर्मेशन है वो उस पर्टिकुलर फॉर्म में फिल करनी पड़ेगी। उसको फिल करने के बाद में आपको Google hyphen services dot JSON file मिलती है, उस फाइल को डाउनलोड करना है और एक पर्टिकुलर जगह पे आप उसको प्लेस करेंगे, जो मैंने आपको बताया ऐप वाले फोल्डर के अंदर, ठीक है। उसके बाद में जो आपके प्रोजेक्ट के अंदर जो बिल्ड और ग्रेडल फाइल्स है, ऐप लेवल वाली या प्रोजेक्ट लेवल वाली, दोनों के अंदर कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे और वो चेंजेस करने के बाद में आपको इंटरनेट ऑन रखते हुए सिंक नाउ पे क्लिक करना है और आपका जो firebase एसडीके है वो इंटीग्रेट हो जाएगा आपके उस android studio project के। एंड then further Firebase के जो भी फीचर्स हैं उनको आप अपने प्रोजेक्ट के अंदर यूज कर सकते हैं अपनी कोडिंग के थ्रू, ठीक है। तो आज की क्लास के लिए इतना ही, थैंक यू.